नमस्कार दोस्तों, मैं आपका accounting कोच अमित कुमार आ गया हूँ एक नए चैप्टर के साथ, chapter number nine internal reconstruction. बहुत ही सिंपल चैप्टर है दोस्तों, इसका नाम देखो क्या है, Internal Reconstruction, मतलब अंदरूनी, मतलब अपने ही घर की बात को घर तक ही रखना है और घर में अगर कोई प्रॉब्लम चल रही है तो घर में ही उसको ख़त्म करना है, ये वाली बात हो गई। और एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन वो होता है जब या तो कंपनी ही बिक जाए, जो हमने अमलगमेशन में देखा था, वो एक एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन का काम था, उसमें हम संभाल नहीं पा रहे थे तो अपनी कंपनी बेच रहे थे। लेकिन यहाँ क्या है कि अब मरीज जो है वो मरने वाला है, बट उसको उससे पहले एक बार लास्ट एक कोशिश की जाए कि क्या पता उसकी जान बच जाए। मतलब कहने का मतलब यह है कि बिजनेस अब बिल्कुल ख़त्म होने वाला है, लेकिन एक और कोशिश, एक और चीज़ें कर सकते हैं, कुछ कुछ इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, अगर हम एक बार और लास्ट कोशिश करें तो बिजनेस बच सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में हम क्या-क्या चीज़ें करेंगे और उसी करने के प्रोसेस को ही बोलते हैं Internal Reconstruction. जैसे कि मान लो कि भैया आपके बहुत सारे क्रेडिटर हैं, क्रेडिटर के हाथ पैर जोड़ लो और उसके पैरों में गिर जाओ, बोलो भैया ऐसा है देखो माफ़ी दे दो मुझे, चालीस परसेंट छूट कर दो, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट दे दो, थर्टी परसेंट डिस्काउंट दे दो, अपनी लाइबिलिटी कम कर दो। इस तरीके से क्या है कि आप रिक्वेस्ट करोगे अपने बिजनेस को बचाने के लिए, तो उसी को रिक्वेस्ट करने के मेथड कितने हैं, क्या-क्या है मेथड, उसकी कैसे accounting करोगे, वो एक अकाउंटेंट को पता करना है। तो देखते हैं जी chapter number nine internal reconstruction. इसमें क्या-क्या देखेंगे, Internal Reconstruction का concept, internal and external reconstruction में डिफरेंस, और रीजन क्या है Internal Reconstruction के, और accounting एंट्रीज क्या है। तो कॉन्सेप्ट क्या है, जो Internal Reconstruction है जो मैंने आपको बताया वही सारी चीज़ें हैं कि भैया कंपनी बिना लिक्विडेट किए उसको एक नई ज़िंदगी देनी है कंपनी को ना, तो हम Internal Reconstruction करते हैं। इसमें क्या है कि रिडक्शन ऑफ कैपिटल, अपने कैपिटल को रिड्यूस किया जाता है, कंपनी के ऊपर बर्डन है उसको कम किया जाता है, ठीक है ना। ऐसे कंपनीज को दोबारा से कुछ नया करना है उसके नॉर्मल ट्रैक पे लाने के लिए, उसी को हम Internal Reconstruction कहते हैं। एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन हमने देखा ही है, in the nature of merger, in the nature of amalgamation, in the nature of, ये सारी चीज़ें एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन थी। डिफरेंस भी देख लेते हैं। Internal Reconstruction में लिक्विडेशन नहीं होती, कंपनी बंद नहीं होती, लेकिन एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन में कंपनी लिक्विडेट हो जाती है, खत्म हो जाती है। Internal Reconstruction में कोई नई कंपनी नहीं बनती, यहाँ पे एक नई कंपनी बन जाती है। और यहाँ पे जो है Internal Reconstruction सेक्शन 66 है कंपनीज एक्ट का, और एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन सेक्शन 319 ऑफ द कंपनीज एक्ट है। तो amalgamation in the nature of purchase आपने देखा था ना, वो एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन था, एक नई कंपनी बन रही थी। Now reason responsible for internal reconstruction क्या है भैया, आप अपने असेट की बहुत ओवर वैल्यूएशन करके चल रहे थे, है आपकी एसेट दस करोड़ की और आप चल रहे थे ओवर वैल्यूएशन करके सौ करोड़ और लाइबिलिटी की वैल्यूएशन कम करके चल रहे थे, आपकी एक्चुअल लाइबिलिटी थी नाइन्टी करोड़ की, आप लेके चल रहे थे दस करोड़। अभी श्रीलंका में आपने देखा है ना, श्रीलंका में Internal Reconstruction की ज़रूरत है, तो वहाँ पे यही हुआ है, वहाँ पे ओवर वैल्यूएशन चल रही थी चीज़ें या फिर चीज़ें मुफ्त में दी जा रही थी जिसकी कोई रियलाइजेशन नहीं हो रही थी, तो इकोनॉमी रिवाइव कैसे होगा, ठीक है। When company is suffering from continuous losses and it become difficulty for it to solve the financial, भैया बहुत लॉसेज चल रहा है और पॉसिबल नहीं है कि हम फाइनेंशियल क्राइसिस से बाहर आ पाएँ, बहुत डिफिकल्ट है, बहुत ही सारा इकट्ठा लॉस हो गया है, ह्यूज एक्यूमुलेटेड लॉस, और ऐसे को कैसे राइट ऑफ करेंगे ताकि कंपनी को बचाया जा सके। और कैपिटल स्ट्रक्चर जो है वो इतनी टफ हो गई है कि उसको बनाना है, अब सिंपल बनाना है, तो उस सिंपल बनाने के काम को ही Internal Reconstruction बोलते हैं, ठीक है। अब accounting कर लेते हैं। अब accounting कैसे करें, कैपिटल कैपिटल रिडक्शन अकाउंट बनाएंगे या फिर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बनाएंगे। तो दोस्तों ये एक और आसान चैप्टर है, अगर आप रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट का फॉर्मेट भी देख लेते हो, उस फॉर्मेट में चीज़ों को पुट भी कर देते हो, तो समझो आपका ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। Now alteration of share capital, भैया शेयर कैपिटल को कम करना है, द कंपनी में increase its capital by issuing new shares, या तो जो पुराने कैपिटल उसको ख़त्म कर दो, या फिर कंपनी क्या कर सकती है, पैसे लाने के लिए नए शेयर्स इशू कर सकती है, ठीक है ना। पुराने शेयर्स को नए शेयर्स के साथ कंसोलिडेट कर सकती है, सब डिवाइड कर सकती है अपने ही पुराने शेयर कैपिटल को, शेयर्स को स्टॉक में कन्वर्ट कर सकती है, शेयर सरेंडर कर सकती है और अनइशूड शेयर को कैंसिल कर सकती है। अब देखो कंसोलिडेशन ऑफ शेयर्स क्या है, ओल्ड डिनोमिनेशन, डिनोमिनेशन को न्यू डिनोमिनेशन में कन्वर्ट करना। पहले अगर शेयर सौ रुपये का है तो अब अगर शेयर दस रुपये का हो गया तो भैया नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएंगे और वैल्यू सेम रहेगी। मतलब ये कि पहले सौ रुपये का एक शेयर था तो नंबर ऑफ शेयर्स कम थे और अब मुझे उतने ही वैल्यू को मेंटेन करना है तो नंबर ऑफ शेयर्स मेरे ज़्यादा हो जाएंगे। इसको बोलते हैं कंसोलिडेशन ऑफ शेयर्स। और सब डिवीजन ऑफ शेयर्स कि भैया पहले सौ रुपये का एक शेयर था, अब दस रुपये का एक शेयर कर दिया, सब डिवीजन कर दिया। Conversion of shares into stock, equity share capital को क्रेडिट कर, क्रेडिट होता है जनरली, लेकिन हम डेबिट करके उसको खत्म कर रहे हैं और स्टॉक में कन्वर्ट कर रहे हैं। इस इक्विटी स्टॉक को या तो फिर इक्विटी के शेयर कैपिटल में कन्वर्ट कर रहे हैं, कुछ भी ऐसा करना है यार जिससे कंपनी को बचाया जा सके, ठीक है। नाउ सरेंडर ऑफ शेयर्स, अपने शेयर्स ही सरेंडर कर रहे हैं शेयर होल्डर, तो share of capital account debit to share surrendered account credit.
फिर शेयर का सरेंडर अकाउंट को हम कहाँ जाके ख़त्म कर देंगे, कैपिटल रिडक्शन या रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में जाके इसको ख़त्म कर देंगे। अनइशूड शेयर्स को कैंसिल कर देंगे। Variation of share holders right, ten percent preference share capital को ट्वेल्व परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल से कन्वर्ट कर दिया। अब ये सारी चीज़ें आपकी थ्योरी से रिलेटेड है। चलो अब देखते हैं। Now on the basis of discussion above we may compile the entries. अब ऐसे जो चीज़ें हमने भी देखी हैं इसके अब एंट्रीज करो यार, एंट्रीज है आपके काम की। अब देखो ओल्ड शेयर को आप ख़त्म कर रहे हो, share capital account debit old debit कर दो और share holder capital account, share capital account credit new से क्रेडिट कर दो। अगर कोई डिफरेंस है तो उसको कैपिटल रिडक्शन अकाउंट में ले जाओ, कैपिटल रिडक्शन कह लो या फिर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट कह लो। फिर share capital account debit to capital reduction account, अगर पेड अप वैल्यू कम हो गई है तो share capital to share capital पहले दस का था अब सौ का कर दिया, शेयर कैपिटल पहले सौ का था अब दस का कर दिया, एंट्री बिल्कुल सेम रहेगी, बस अमाउंट चेंज हो जाएगा। क्रेडिटर्स को ख़त्म कर रहे हो तो क्रेडिटर्स को debit to capital reduction, asset को खत-, बढ़ा रहे हो इंक्रीज इन वैल्यू तो असेट को और डेबिट कर दो, कैपिटल रिडक्शन को क्रेडिट कर दो। आप तो चाहोगे कि असेट की वैल्यू बढ़ जाए ताकि कंपनी अच्छी हो जाए। फिर कैपिटल रिडक्शन को अकाउंट डेबिट, असेट की वैल्यू अगर कम हो रही है, लायबिलिटी खत्म हो रही है तो liability account debit to capital reduction account. सारा का सारा रोल अब कैपिटल रिडक्शन का अकाउंट का आ रहा है। Entry for increasing the liability, cap liability increase हो रही है तो capital reduction account debit to liability account. अब है फॉर रिकॉर्डिंग न्यू लाइबिलिटी और प्रोविजन, नई लाइबिलिटी को रिकॉर्ड कर रहे हो या प्रोविजन को तो capital reduction account debit to concern liability और टू कंसर्न प्रोविजन अकाउंट। फिर कैपिटल रिडक्शन टू बैंक और bank account debit to asset और टू कैपिटल रिडक्शन, अगर असेट बेचने से कोई बैंक आ गया है, अगर प्रॉफिट है तो कैपिटल रिडक्शन, मतलब सारा का सारा प्रॉफिट और लॉस कैपिटल रिडक्शन में ट्रांसफर करना है। अब अगर अनरिकॉर्डेड असेट है जो बेच दिया तो bank account debit to capital reduction, सारा का सारा उसमें ही चला जाएगा। और बैड डेप्ट को रिकॉर्ड कर रहे हो तो capital reduction account debit to debtor to provision for doubtful debts. फिर share capital to share stock conversion वाला कैपिटल रिडक्शन टू बैंक अगर खर्चा हुआ है तो, और bank account debit to share capital अगर पैसा आ गया शेयर इशू करने पे, तो सारा का सारा हम चेंज कर रहे हैं अपनी कंपनी को, पुराने परसेंटेज के प्रेफरेंस शेयर्स को ख़त्म कर रहे हैं, नए को क्रेडिट कर रहे हैं, और पुराने डिबेंचर को ख़त्म कर रहे हैं, नए को क्रेडिट कर रहे हैं। ये सारी कहानी आपको क्वेश्चन में दी जाएगी, अब बस आपको पढ़ना होगा। पुराने डिबेंचर को ख़त्म करके नए डिबेंचर को दे रहे हैं, कुछ लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, वो कैपिटल रिडक्शन में जाएगा। और अगर इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर भी है उसको भी कैपिटल रिडक्शन में बोलेंगे यार इंटरेस्ट माफ़ कर दो, provision for taxation, capital reserve, security premium, उस सबको कैपिटल रिडक्शन में ले जाओ, ख़त्म करो। फिर कैपिटल रिडक्शन में सारे के सारे P and L, goodwill, preliminary expense, discount, other asset, capital reserve सबको ले जाओ और ख़त्म कर दो।
तो यहाँ पे अब जो कैपिटल रिडक्शन अकाउंट है वो एक नॉमिनल अकाउंट है। बस ये फॉर्मेट आप देख लो, इस फॉर्मेट पे ही पूरा का पूरा चैप्टर है। अब देखो यहाँ पे सारे के सारे goodwill, preliminary expense, discount, asset account जो डिक्रीज हो गया है, बैंक अकाउंट जो हमें खर्चा के पे किया, बैंक अकाउंट अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी के पे किया, वो सारे के सारे यहाँ आ जाएंगे। और जो शेयर कैपिटल का रिडक्शन कर दिया प्रॉफिट हो गया, डिबेंचर का रिडक्शन प्रॉफिट कर दिया, क्रेडिटर का डिबेंचर क्रेडिटर को कम कर दिया प्रॉफिट हो गया, असेट की वैल्यू बढ़ गई प्रॉफिट हो गया, बैंक अकाउंट पैसा आ गया प्रॉफिट हो गया, एक्युमुलेटेड प्रॉफिट पैसा हो गया। अब जो बैलेंसिंग फिगर दोनों में आता है वो यहाँ आएगा और यहाँ आ जाएगा, ये कैपिटल रिजर्व में आ जाएगा। पी एंड एल अगर कोई है पुराना तो राइट ऑफ कर देंगे। मतलब जितने भी प्रॉफिट हुए वो यहाँ आ जाएगा और जितने भी लॉस हुए ये आ जाए। ये भी एक नॉमिनल अकाउंट है रिकंस्ट्रक्शन। वहाँ हम पिछले चैप्टर में रियलाइजेशन अकाउंट बना रहे थे, अब यहाँ रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बना रही है। ये फॉर्मेट याद कर लो और इस फॉर्मेट में आपको डालना है। एक इलस्ट्रेशन देख लो आप, बैलेंस शीट दी गई है मेघा लिमिटेड की तीस जून दो हज़ार तीस जून दो हज़ार उन्नीस की। गुडविल है, land and building, plant and machine, stock, patent, bank, debtor, primary भैया प्रीमियरी एक्सपेंसेस को ख़त्म कर दोगे, ये लॉस है तो ये आप इसको डेबिट में डाल देना, ये आप डेबिट में डाल देना, ये आप डेबिट में डाल देना, इक्विटी शेयर कैपिटल है, ये सब सारे जो जो छोड़ रहे हैं उस सबको क्रेडिट में डाल दो। अब देखो क्या है, स्कीम ऑफ रिकंस्ट्रक्शन आ गया, स्कीम दे दिया कि इक्विटी शेयर को रिड्यूस कर रहे हैं पचास हज़ार पचास रुपये पर से, अगर सौ का है तो पचास कर दिया, टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर को सौ रुपये वाले को हम कन्वर्ट कर रहे हैं ग्यारह परसेंट वाले में, और तीस परसेंट से वैल्यू भी कम कर रहे हैं, डिबेंचर को बीस परसेंट से कम कर रहे हैं, लैंड एंड वैल्यू की वैल्यू बढ़ रही है तो ये क्रेडिट साइड में चला जाएगा बीस पर। बस यही सारी चीज़ें तो हैं। फिर देखो जी, नए पुराने प्रेफरेंस शेयर को ख़त्म कर दिया, नए प्रेफरेंस शेयर आ गया और जो प्रॉफिट है वो रिकंस्ट्रक्शन में चला जाएगा। पुराना शेयर खत्म हो गया, नया शेयर आ गया, पहले सौ का था पचास का हो गया, डिबेंचर को ख़त्म कर दिया, बीस परसेंट से कम हो गया तो प्रॉफिट हो गया, तो फिर वो प्रॉफिट आप रियलाइजेशन रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में भेज दो। लैंड एंड बिल्डिंग को बढ़ा दिया वैल्यू तो इंक्रीज हो गई है वैल्यू, तो रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में भेज दो। Capital reserve to reconstruction account को कैपिटल रिजर्व को खत्म कर देना है। फिर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट के डेबिट में आप ले, ले जाओ किस किस को, profit and loss, preliminary expense, goodwill और पेटेंट, सारे के सारे खत्म कर दो। भाई कंपनी जब अच्छी नहीं तो उसके पेटेंट की कोई वैल्यू नहीं बनती है ना, फिर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बना लो। देखो ये प्रेफरेंस शेयर में जो भी प्रॉफिट हुआ है वो क्रेडिट हो गया, इक्विटी शेयर में जो प्रॉफिट हुआ क्रेडिट हो जाएगा, लैंड एंड बिल्डिंग में क्रेडिट हो जाएगा, कैपिटल रिजर्व में क्रेडिट हो जाएगा, और ये सारे के सारे मेरे एसेट आ रहे थे, इसको लॉस था वो डेबिट करके ख़त्म कर दूंगा, और जो डिफरेंस आ जाएगा वो कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा। अब ये है, उसके बाद नई बैलेंस शीट बनानी है तो नई बैलेंस शीट बना दो भैया, नए शेयर कैपिटल आ गए, नई रिजर्व सरप्लस, नई शेयर, नई करंट लाइबिलिटी, नई लॉन्ग टर्म बोरोइंग, नई करंट के ट्रेड पेबल्स आ गए। ये बैलेंस शीट बन गई इनकी। फिक्स एसेट, टेंजिबल एसेट बच गया, वो पेटेंट गुडविल सब खत्म हो गया, inventory, trade receivable, cash and cash equivalent बच गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस चैप्टर को बिल्कुल कर सकते हो यार, बहुत सिंपल चैप्टर है।
आप बस चीज़ों को पढ़ोगे, समझोगे क्या क्या स्कीम चल रहा है, क्या डेबिट करना है, क्या क्रेडिट करना है। बस रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बना लो, पुरानी कंपनी के नई बैलेंस शीट का फॉर्मेट बना लो, जो जो चेंजेस हुए आप उसको डाल दो और इस चैप्टर को करना ही करना है दोस्तों। प्लीज़ आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो, अगर पेपर में आता है तो इस क्वेश्चन को ज़रूर करना और समझना कि भाई क्या क्या क्वेश्चंस में पॉइंट दिए हुए हैं कि भैया किसी कंपनी को बचाने के लिए वो कोई बंदा क्या कर रहा है। कंपनी को अगर प्रॉफिट हो रहा है तो रिकंस्ट्रक्शन के क्रेडिट साइड में चला जाएगा और कंपनी को नुकसान हो रहा है और नुकसान को ख़त्म करना है तो रिकंस्ट्रक्शन के डेबिट साइड में चला जाएगा। ये simple profit and loss account ही है। तो इस तरीके से हमने Internal Reconstruction का एक छोटा सा चैप्टर फिनिश किया है और अगर ये चैप्टर से क्वेश्चन आता है तो आप प्लीज़ ज़रूर अटेंड करना, कोई ज़्यादा सोचने समझने की ज़रूरत नहीं है इस चैप्टर में। अब हम दोस्तों आगे बढ़ेंगे और अगला चैप्टर है हमारा chapter number ten, accounting for liquidation of companies. और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर को फिनिश करने के लिए। तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।